आबादी में असंतुलन के लिए अक्सर मुसलमानों की तरफ उंगलियां उठती रही हैं। सवाल प्रजनन दर को लेकर भी उठता रहा है।
और आखिर आंकड़ों की हकीकत क्या है, आइए आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं जिससे आप समझ पाएंगे कि आबादी असंतुलन को लेकर सियासत ज्यादा हो रही है।
हम हम भुगते हैं। जनसंख्या का असंतुलन हुआ तो पचास साल पहले उसके गंभीर परिणामों को हमने भुगता। जनसंख्या में पंथ संप्रदाय के प्रमाण में अंतर आने से नए देश बन गए, देश टूट गए। ये असंतुलन जन्मदर एक भाग है उसका, लेकिन जोर जबरदस्ती या छल कपट से, लालच से मतांतरण, ये सबसे बड़ा फैक्टर है।
एक संख्या के दृष्टि से जैसे एक परिवार में कितने रहने चाहिए, दो पॉइंट एक से अधिक रहने चाहिए एक परिवार में संख्या। अब वो एक पॉइंट नौ से कम हो गया है। ये पिछले दस बीस वर्षों में ऐसे हुआ है। हम बहुत गर्व से कहते हैं भारत युवकों का देश है, युवाओं का देश है। क्या आने वाले दस बीस पचास वर्षों के बाद देश बूढ़े लोगों का देश हो गया? तो
जनसंख्या में
संघ प्रमुख ने पिछले साल दशहरा पर जो कुछ कहा उसे इस साल Dattatreya Hosabale दोहरा रहे हैं। संघ की माने तो हिंदुओं की आबादी घट रही है, प्रजनन दर घट रही है और ये एक बड़े खतरे की घंटी है।
जनसंख्या नीति तो होनी चाहिए। अपने यहां विचार हुआ है, एक परिवार में दो पॉइंट एक ऐसा कहा है ना, दो बालक रहे, ऐसा विद्वानों ने मिलकर निश्चित किया, सरकार ने उसको स्वीकार किया, ये सब हुआ है। लेकिन हमको लगता है कि एक बार फिर विचार कर लेना चाहिए। एक पचास साल आगे तक का विचार करके एक नीति बनानी चाहिए और उस नीति को सब पर समान रूप से लागू करना चाहिए।
देश में जनसंख्या असंतुलन भी है और कई जगह पर इस असंतुलन के कारण देश के बाहर अन्य देशों में उस देश के विभाजित करने के नौबत भी आई। पिछले पचास सौ वर्षों में ऐसी स्थिति भी आई है। भारत के विभाजन भी हुआ, सूडान का हुआ, कोसोवा का जन्म हुआ, ईस्ट तिमोर का जन्म हुआ, इंडोनेशिया को एक हिस्से को अलग करके।
कभी इशारों में तो कभी खुलकर ही सही संघ, वी एच पी और बी जे पी की तरफ से उंगलियां मुसलमानों की तरफ उठती रही हैं। सवाल है कि आंकड़े क्या कहते हैं। आंकड़े कहते हैं कि प्रजनन दर हिंदू और मुसलमान दोनों की घट रही है।
उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में दूसरे राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के समय हिंदुओं में दो दशमलव आठ और मुसलमानों में तीन दशमलव छह बच्चा प्रति महिला जन्म दर थी। दो हज़ार पाँच छह में ये घटकर हिंदुओं में दो दशमलव पाँच नौ और मुसलमानों में तीन दशमलव चार रह गई थी। दो हज़ार पंद्रह सोलह के परिवार स्वास्थ्य सर्वे में हिंदू महिला की प्रजनन दर दो दशमलव एक तीन और मुस्लिम महिला में घटकर दो दशमलव छह एक रह गई। दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार इक्कीस के राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे में हिंदू महिला की प्रजनन दर एक दशमलव नौ चार हो गई और मुस्लिम महिला की प्रजनन दर घटकर दो दशमलव तीन छह हो गई। आंकड़ों की हकीकत यही है कि प्रजनन दर दोनों तरफ घट रही है और इन्हीं आंकड़ों के आधार पर ओवैसी जैसे नेता पलटकर संघ से पूछते रहे हैं कि आखिर आबादी असंतुलन का ठीकरा मुसलमानों पर ही क्यों फोड़ा जाता है।
क्या कन्वर्जन से भारत को क्या ताल्लुक? मोहन भागवत साहब बताइए, मोहन भागवत साहब के क्या भारत का कोई रिलीजन है? भारत का कोई रिलीजन नहीं है। भारत सब रिलीजन को मानता ही है, भारत की खूबसूरती है। भारत का कोई रिलीजन है क्या? आप चाहते हैं कि भारत का एक रिलीजन हो जाए, आरएसएस चाहती कि भारत का एक रिलीजन हो, एक कल्चर हो, एक जबान हो। ये नहीं हो सकता। इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि भारत एक मल्टीकल्चरल मुल्क रहा है और रहेगा।
अब बड़ा सवाल यह है कि क्या केंद्र सरकार संघ जैसे संगठनों की चिंता को देखते हुए क्या जनसंख्या नियंत्रण पर कोई नीति लाने का इरादा रखती है। यू एन की रिपोर्ट के मुताबिक दो हज़ार तेईस तक भारत की आबादी चीन से भी आगे चली जाएगी, लेकिन चीन को एक बच्चे की नीति खत्म करनी पड़ गई क्योंकि चीन में औसत बुजुर्ग बढ़ने लगे। जनसंख्या नीति पर अब तक केंद्र सरकार नाना करती रही है। अब आगे आगे देखिए होता है क्या। अशोक सिंघल, प्रयागराज, Aaj Tak.